दोस्तों बॉलिवोड के ग्लैमर वर्ल्ड में सब कुछ सौटेट दिखाई पड़ता है लक्जुरी गाडियां, फैन फॉलॉइंग, नेम एंड फेम की चगा चौंद और भी न जाने क्या क्या फिल्मों में एक अच्छा रोल मॉडल का करेक्टर ने भाकर ज्यादा बॉलिवोड एक्टर लोगों की नजरों में हीरो बन जाते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही कुछ एक्टर्स के बारे में बात करेंगे जो अपने कारणामों की वज़ा से जेल की हवा खा चुके हैं साल 1997 में हम साथ साथ हैं फिल्म की शूटिंग के दोरां सल्मान ने दो काले हिरनों को गोली मारी थी जिसके कारण साल 2018 के अपरेल में उन्हें पांच साल की सजा सुनाई गई थी हाला कि सल्मान एक दिन जेल में रहे फिर बाहर आ गए इस तरह उन पर एक हिट एंड रन का भी केस है जिसमें कोट ने सल्मान पर एक इंसान की मौत और चार लोगों के जखमी करने के चार्जिस की दोशी ठेराया था और जिसमें उन्हें दोबारा पात साल की सजा सुनाई इस बार भी सल्मान एक दिन जेल में रहे और अगले ही दिन उन्हें बेल मिल गई भले ही इस केस को लेकर उनकी हेरिंग होती रहती है और उनके लौयर हमेशा उनकी मदद करते हैं और उन्हें बचा भी लेते हैं साल 2015 में सल्मान खान को हिट एंड रन के चार्जिस से भी र राशत में रह चुके हैं। हलाकि इन दोनों ने कोई क्राइम तो नहीं किया था लेकिन इन दोनों ने जो हरकत की थी इस वज़ा से बहुत बड़ी कॉंट्रुवर्सी खड़ी हो गई थी। 2009 में लैक में फैशन वीक इवेंट के दौरान अक्षे रैंप वॉक करते हुए और वो ट्विंकल खना से अपनी जीन्स के जिप खुलवाने लगे और दोनों पर F.I.R. दर्ज किया गया F.I.R. दर्ज होने के बाद इन दोनों को गिरफतार कर लिया गया, गिरफतार होने के बाद इस कबल को कई घंटे पुलिस हिरासत में बिताने पड़े बॉलिवट के मशूर कॉमेडियन जिन्होंने अपनी कॉमेडी से सबका मन जीत लिया है, कभी सोचा था कि सबको हसाने वाले राजपाली आदव भी जेल जा चुके होंगे राजपाली आदफ के जेल जाने का रीजन ये है कि उन्होंने एक फिल्म आई अता पता लापता इसके लिए उन्होंने अपने किसी एक दोस्त से पैसे उधार लिये थे फिल्म करने के बाद वो फिल्म ज्यादा चली नहीं और उसके दोस्त ने पैसे मांगने शुरू कर दिये और जब राजपाली आदफ को पैसे वापिस करने में थोड़ी देरी होने लगी तो उसके दोस्त ने राजपाली आदफ पर फ्रॉट का केस कर दिया जिसके वजह से राजपाली आदफ को तीन महीने के लिए जेल जाना पड़ा जेल से लोटने के बाद राजपाली आदफ ने बताया कि दोखा उनके दोस्त ने उनको दिया था पैसे लेते हुए 1992 में सैमी बुलिट मैगजीन में एक स्टोरी पबलिश हुई जिसमें ये दावा किया गया कि शारुक खान ने फिल्म माया मेम साब की एक्ट्रेस दीपा महता के साथ होटल में एक रात बिताई है इस स्टोरी को लिखने वाले जनरलिस्ट का मैगजीन में कोई जिक्र नहीं था स्टोरी पढ़ने के बाद शारुक खान गुस्ते से आग बबूला हो गए उन्हें लगा कि इस स्टोरी को कीथ डिकॉस्टा ने देखा है इसके बाद वकील उससे मिलने एक फिल्ड फंक्शन में चले गए वहां उन्होंने भरी महफिल में कीथ को गालिया दी अगले दिन शारुक कीथ के घर चलेगा और बाकी के पेरेंट्स के सामने ही उनसे गाली गलोच करने लगे यहां तक कि उन्होंने कीत को धमकी भी दे डाली इसके बाद कीत ने पुलिस प्रोडेक्शन की मांग करते हुए शारुखान के खिलाफ कम्पलेंट दर्ज कराई जब रिया सुशान की मौत के केस में बुरी तरह से उलच गई जिसका अधर उनके एक्टिंग करियर पर बहुत अधिक पड़ा अभी दो साल पहले सुशान सिंग की मौत इन्वेस्टिगेशन में रिया चकरवर्ती के साथ एंसीबी वालों ने लगातार तीन दिनों तक पूछ ताच की इसके बाद उनका ड्रॉक्स कनेक्शन वाला मामला सामने आया जिसके बाद उन्हें जेल जाना पड़ा और फिलहाल वो बेल पर बाहाने लेकिन उनका केस अभी भी चल रहा है जिसके लिए उनके कोट के चकर आज भी काटने बढ़ते है बॉलिवुट के जाने माने अक्टर फरदीन खान जिन्होंने कई फिल्मों में काम किया है लेकिन आजकल परदे पर कुछ खास नजर नहीं आते हैं हलाकि बात में कानून का फैसला फरदीन के हित में हुआ और उनको जेल से रहा कर दिया गया कोट की तरफ से ये फैसला हुआ कि फरदीन के पास सिर्फ एक ग्राम कोकेन बरामद हुआ जिसकी ससा 6 महीने का जेल या फिर रहाब सेंटर होता है फरदीन ने रिहाव जाना चुना था लेकिन ये केस लगबग 11 साल तक चलता रहा और आखिरकार फरदीन हित में ही फैसला हुआ रंग फिल्म में 5 रुपए में कोवा बिर्यानी खाकर मशूर होने वाले विजराज आज किसी इंट्रोडक्शन के महताज नहीं है वो विजराज को दो बार दो अलग अरोपों में गिरफतार किया जा चुका है पहली बार उन्हें 2005 में दुबई में गिरफतार किया गया था उस समय उन पर ड्रग्स रखने के आरोप लगे थे हाला कि बात में आरोब गलत साबित हुए, दूसरी बार उन्हें नवंबर 2020 में गिरफतार किया गया, इस बार उन पर फीमेल कोस्टार के हरस्मेंट का गंभीर आरोब लगा, आरोब के मताबिक जब विजराज फिल्म शेरनी की शूटिंग के लिए मद्धिपरदेश में थे, तब उन्होंने होटल की लॉबी में कोस्टार के साथ शेर्ट खानी की थी, इसके अलावा उन्होंने फिल्म के सेट पर भी ऐसी हरकत की थी, इन्हें माराष्ट के एक गोंदिया जिले से गिरफतार किया गया था, हलाकि उन्हें उसी दिन जमानत भी मिल गई, नमबर एक्सिडेंट हो गया, जॉन को तो ज्यादा चोट नहीं आई, लेकिन उन दो साइकल वालों को बहुत चोट आई, वैसे जॉन बाकी लोगों की थरा मौके से भागे नहीं, बलकि उन दो साइकल वालों को हस्पिटल लेकर गए, और पुलिस को ये भी बताया कि एक्सिडें ने कई फिल्मों में काम करके अपनी एक अलग पहचान बनाई है, साल 1993 में मुंबई में हुए सीरियल लिबरास्ट में गयर कानूनी तरीके से हथियार रखने का एक मामला दर्ज हुआ था, जिसमें संजे दत का भी नाम आया था, जिसका केस कई सालों तक कोट में चलता रह के, 2012 में ताज होटल के एक रेस्ट्रों में एक NRI बिजनिसमेन के साथ सेफ अली की लड़ाई हो गई थी, सेफ अली खान उस बिजनिसमेन और कुछ दोस्तों के साथ डिनर के लिए गए थे, जहां दोनों के बीच कुछ अन्बन हो गई और बाद हाथ अपाई तक अली खान ही सेफ ने बिजनिसमेन के मुँपर मुक्कामार दिया जिससे बिजनिसमेन की नाक की हड़ी तोट गई, मारपीट करने के आरोप में सेफ और उनके दो दोस्तों पर केस दर्ज किया गया, सेफ अली खान को गिरफतार भी किया गया और उन्हें कई घंटे पुलिस चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेर करना ना भूलें धन्यवाद